नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Master Video Official और आशा करते हैं आप सभी का जो पीईटी का एग्ज़ाम है उसका तैयारी बहुत अच्छे तरीके से चल रहा हो। आज मेनली कैसा क्या दिक्कत हुआ, कहाँ पे कुछ सीखने को मिल-, मिलता है जो आगामी जो कैंडिडेट होंगे उनको वहाँ पे हेल्प करेगा, तो इसी पे मेनली हम बात करने वाले हैं। क्योंकि आज अगर आप देखो जो सक्सेस का रेट था, जो क्वालिफाई किए वो 78% के आसपास था। कल अगर आप देखो तो 80% से ऊपर था, मतलब कल अधिक लोग क्वालिफाई किए। अब जोश हो या जो भी हो, आज उससे कम क्वालिफाई किए। उसका कई सारा रीज़न मुझे जो लगता है, एट फर्स्ट अगर आप देखो आज वाले जोन में जो शिफ्ट वाइज हुआ था तो पहले शिफ्ट में अधिक लोग क्वालिफाई किए। उनको तो पहला होगा कि जो मौसम था वो ठीक ठाक हो गया था, और जो दोपहर वाला था उन लोगों में डिस्क्वालीफाई अधिक लोग किए, क्योंकि पहला शिफ्ट जो था उसमें 25 या 30 कैंडिडेट को बैच बना के दौड़ाया गया था। हालांकि सब साथ नहीं दौड़ता, दो दो करके छोड़ा जाता है, एक एक करके छोड़ा जाता है, फिर दौड़ता है। लेकिन जो दोपहर वाला बैच हुआ या शाम वाला बैच, टाइम की दिक्कत के कारण एक बैच में 50 स्टूडेंट, 60 स्टूडेंट, बाद में 80 स्टूडेंट तक दौड़ाना शुरू किया। तो उससे क्या हुआ, ये पता नहीं चल पाता है दिक्कत हुआ कि नहीं हुआ, लेकिन अनकंफर्टेबल हो जाता है, तो उसके कारण से भी डिस्क्वालीफाई हुआ होगा। मतलब ऐसा हो सकता है उसके रीज़न से भी डिस्क्वालीफाई, क्योंकि आप जो देखते हो दौड़ते हुए तो उसमें अगर आप जैसे कम स्टूडेंट दौड़ता है तो वो पता नहीं चल पाता है कि आप किसको फॉलो कर रहे हो, सब एक लाइन में दौड़ता है। लेकिन जब अधिक कैंडिडेट हो जाता है तो फिर आप किसको फॉलो कर रहे हो, थोड़ा बहुत ध्यान इस पर चला ही जाता है। तो ये थोड़ा एक नेगेटिव पॉइंट किया जा रहा है बोर्ड के द्वारा, तो इस पर मेरे ख्याल से अच्छा करना चाहिए कि भाई टाइम का लेट हो लेट हो, लेकिन एक बैच में कम से कम 30 से अधिक ना दौड़ाए, उससे कैंडिडेट को दिक्कत हो रहा होगा। ये तो हो गया। दूसरा प्रॉब्लम क्या आ रहा है कि है कि सुबह वाले का तो ठीक है, दोपहर वाले में जो दौड़ते हैं उसके नाक में रुखापन आ जाता है, ब्लड आ जाता है। तो ऐसे कंडीशन में जो सरसों तेल होता है या कुछ ऐसा आप लोगों की तरफ चलता हो तो नाक में लगा लीजिएगा, ताकि जो ब्लड है वो नहीं आए, उसको रोकने का ये तरीका आता है। तो ये आप यूज़ कर सकते हैं। कुछ ऐसा कि नाक में ब्लड ना आए। मेनली होता क्या है, ब्लड आने से कुछ होता नहीं है, सूखापन से ब्लड आ जाता है, लेकिन लोग डर जाते हैं और डरने के बाद तो जानते ही क्या होता है, पूरा जोश ही खत्म हो जाता है। तो इसीलिए इस पे थोड़ा काम कर लीजिएगा। एक बात था जूते को लेकर, तो जूता कल मैंने जिक्र किया हुआ था कि सब जूता पहन के ही दौड़े थे, खोलने नहीं दिया गया था। देखिए क्या होता है कि आप जिस कैंडिडेट से बात करते हो वहाँ पे कैसा सीन हुआ था वो हो जाता है। लेकिन कल भी बहुत सारे भुवनेश्वर जोन में कैंडिडेट ऐसे थे जो जूता खोल के ही दौड़े। आपको रिक्वेस्ट बताना पड़ता है कि पाँव फूल गया, ये सब चीज़ थोड़ा रिक्वेस्ट कीजिएगा। हालांकि वैसे भी अब दौड़ने दिया जाएगा क्योंकि एक दिन हो गया तो अब तो दौड़ने ही देगा। तो आज भी कई कैंडिडेट ऐसे हैं जो जूता खोल के दौड़े हैं, तो आप कहिएगा, मतलब ये आप पे है, जूता पहन के दौड़े, जूता खोल के दौड़े, ये आप पे है। और बोरा उठाने वाले पे बिल्कुल भी मतलब उसका टेंशन नहीं लीजिए, क्योंकि कल भी आज भी कोई ऐसा कैंडिडेट मुझे नहीं लगा कि डिस्क्वालीफाई हुए हैं। और साथ ही कई सारे आप देखते होंगे कुछ लोग कहते हैं कि जो बोरा होता है ना, जो खादी वाला बोरा होता है वो उठा मतलब उसमें रहता है, कोई कहता है सीमेंट वाला बोरा है, कोई कहता है खाद वाला बोरा में होता है। तो ये एक अलग टाइप का है, वो हमको लगता है अलग-अलग जोन में अलग-अलग सीन है ये चीज़, क्योंकि कुछ कैंडिडेट कुछ कहते हैं, कुछ कैंडिडेट कुछ कहते हैं, तो दोनों चीज़ होगा, इसीलिए ऐसा कह रहे हैं। तो ये अपने दिमाग में नहीं माइंड अप कीजिए, बस आप ऐसा प्रैक्टिस कर लीजिए कि बोरा मतलब हमसे 35 किलो उठ जाए और ये आसानी से उठ जाएगा, क्योंकि यार मेरा शरीर तो कम जिम में 60 किलो 70 किलो उठा लेते हैं, तो आप लोग तो उठा ही लीजिएगा। तो उसमें कोई डिस्क्वाली डिस्क्वालीफाई नहीं कर रहा है, तो आप भी उठा ही लीजिएगा थोड़ा एक एनर्जेटिक वे में। और उठाते टाइम इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि उस वे में आप एक डेढ़ मिनट तक उठा सकते हैं कि नहीं, क्योंकि बहुत ऐसे कैंडिडेट हुए जो मतलब कंधे पे ले लेते हैं, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो हाथ में पकड़ लेते हैं, कुछ बगल में दबा के। तो आप ऐसे कीजिए, क्योंकि जब आप स्टार्टिंग में उठाते हो तब आपको कुछ गार्ड सपोर्ट भी कर देता है, ठीक ना, लेकिन बाद में अगर आपको कुछ गड़बड़ाएगा तो वो दिक्कत हो जाता है। तो इसीलिए स्टार्टिंग टाइम में ही थोड़ा टाइम लगे उठाने में, लेकिन सही जगह पे रखिएगा, ताकि आप, क्योंकि आप धीरे ही चलोगे, तेज़ दौड़ोगे तो दिक्कत हो जाएगा, बाद में भी थक जाओगे। तो आपको एक मिनट सोलह सेकेंड सत्रह सेकेंड इसी के आसपास लगेगा, मतलब एक मिनट से थोड़ा अधिक लगेगा, अधिक नहीं लगता है। तो ये आप आसानी से कर पाओगे। और एक चीज़ अभी क्या इशू आ रहा है ठंडी के चलते कि बहुत लोगों का जो ट्रेन है ना काफ़ी अधिक लेट चल रहा है। तो अगर आपका एग्ज़ाम आगे है तो उससे कोशिश कीजिए एक दिन पहले या दो दिन पहले वहाँ पहुँच जाने का, क्योंकि क्या होता है जिनका लंबा रूट होगा, क्योंकि मैं अपना एक बता रहा हूँ, मेरा एक सीपीओ का एग्ज़ाम था या फिर एक बहुत पहले फॉरेस्टर का एग्ज़ाम था, वहाँ पे चलना होता है और सीपीओ में दौड़ना होता है, तो मुझे जाने में ही डेढ़ दो घंटे मतलब डेढ़ दो दिन लग गया था, मध्य प्रदेश तो तीन दिन लग गया था, तो पूरा थक गए हुए थे, तो वहाँ पे बिल्कुल चल भी नहीं पा रहे थे। तो ऐसा कंडीशन हो जाता है, इसीलिए कोशिश कीजिएगा पहले पहुँच जाने का। और जहाँ पे दौड़ाया जाएगा, क्योंकि सेंटर तो लिखा ही गया है, ग्राउंड देख लीजिएगा या फिर आसपास के ग्राउंड हो तो एक बार दौड़ भी लीजिएगा आराम वे में। तो ये सब सही है। और साथ ही सुरक्षा दृष्टिकोण से तो ज़रूर बचिएगा, क्योंकि ठंडी का टाइम है तो थोड़ा आग वाग का <laughs> मतलब रहिएगा, ठंडा ना लग जाए, इस हिसाब से ही अपना प्रैक्टिस कीजिएगा। और बिल्कुल भी नहीं घबराइए, क्योंकि जो परसेंटेज है ना पासिंग का वो काफ़ी अधिक है, और वहाँ पे सब ऐसा ही कह रहा है कि काफ़ी कोऑपरेट करता है, मतलब इससे पहले आज तक कोई ऐसा पीटी में नहीं गए थे जहाँ इतना कोऑपरेट हमको किया गया था। तो ये बहुत अच्छा चीज़ है। और फील्ड भी काफ़ी अच्छा है, मतलब घास है, दौड़ने में काफ़ी कंफर्टेबल लगता है, बहुत बढ़िया लगता है। मतलब सबको आज एक कैंडिडेट का मतलब मैसेज आया हुआ था जिनको पाँच पच्चीस लास्ट रनिंग जो प्रैक्टिस किए हुए थे, पाँच पच्चीस लगा हुआ था, आज वो चार बज के सात मिनट, चार मिनट सात सेकेंड में वो दौड़ कंप्लीट कर लिए। तो समझ रहे कितना का मार्जिन हुआ। तो इसीलिए उसमें जिनका पाँच मिनट के आसपास भी आ रहा है, पूरा जोश के साथ वहाँ पे जाइए, ज़रूर क्वालिफाई कर जाइएगा और हिम्मत नहीं हारिए। और जो प्रैक्टिस जो करते हैं उसमें क्या होता है, जनरली बहुत लोग ऐसा करते हैं, जैसे मान लीजिए एक हज़ार मीटर दौड़ना है तो नौ सौ मीटर के बाद अपना हिम्मत हार जाते हैं कि चलो अब तो धीरे धीरे करके दौड़ जाते हैं। याद रखिएगा वह मिली सेकेंड में काउंट होता है, अगर चार मिनट पंद्रह सेकेंड के बाद एक मिली सेकेंड भी हो गया ना, फिर डिस्क्वालीफाई हो जाता है। तो जब आप देखिए सौ मीटर है तो पूरा और जोश लगा दीजिए, क्योंकि उसके बाद क्या हो जाएगा भाई, पूरा दौड़ जाना है, मतलब अपने आप पावर डाउन नहीं होने दीजिए, क्योंकि वो सेकंड बीतते कितना टाइम लगता है। तो इसीलिए बाद का जो है ना वहाँ पे थोड़ा चाहे पचास मीटर के बाद ही आप रफ्तार बढ़ा सको, लास्ट में थोड़ा रफ्तार बढ़ा दीजिए, वो थोड़ा और मैनेज कर देता है। तो ये इम्प्लीमेंट अभी अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उस पर कीजिए, आपको हेल्प मिलेगा। और जूता के रिगार्डिंग जूता पहन के दौड़ते हैं, मेरे भाई पुराना जूता ही इंप्लीमेंट कीजिएगा, नए जूते वाले को बहुत दिक्कत हो रहा है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा ही दिक्कत हो रहा है, तो इसीलिए पुराना जूता ही आपके लिए बेस्ट है, नए जूते के चक्कर में ही ना पड़ो। आज की जानकारी, अगर अटेंडेंस की बात करें तो आज भी वही अस्सी परसेंट के आसपास अटेंडेंस था। अगर आप देखो इधर अस्सी और इधर अस्सी, मतलब करीब चौंसठ परसेंट के आसपास जो है लोग क्वालिफाई कर रहे हैं, ठीक है ना। तो यही सीन चल रहा है, बस आशा करते हैं आप लोगों का भी बस अच्छे से चला जाए। और सबसे हम तो ये कामना करते हैं कि इससे पहले लेवल थ्री और लेवल टू का दे दे, मतलब बहुत लोगों का ज़िंदगी बन जाएगा इससे। खैर चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।